Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम laddugopal जी के लिए ये ड्रेस बनाने वाले हैं। देखिए हमने पोंचो बनाई है, बहुत ही खूबसूरत सी है, कॉलर है और बैक से देखिए ये इस तरह की है, क्योंकि हमारे कान्हा जी बैठे हुए होते हैं तो ये बहुत अच्छे से उन्हें आएगी। आप किसी भी ड्रेस पे पहना सकते हैं, इसके नीचे आप पैंट भी बना सकते हैं, बहुत ही अच्छी लगी। साथ में हमने मैचिंग की कैप भी बनाई है और देखिए यहाँ पे काफ़ी सारे साइज के कान्हा जी लोग बैठे हुए हैं। वीडियो में मैंने सभी साइज के लिए मेजरमेंट बताई हुई, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी बनाने में, आप आसानी से बना लेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो मुझे वहाँ पे फॉलो करिए। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है amritifashionvilla 50, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो ये देखिए ये कुछ इस तरह का लुक आएगा इसका, बहुत ही खूबसूरत लगती है। तो चलिए मैं वीडियो को स्टार्ट कर लेती हूँ और देख लेते हैं कि हमने ये ड्रेस इनके लिए कैसे बनाई है। अब देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हमने यहाँ पे ये स्काई कलर का ऊन लिया है, स्काई ब्लू कलर का, और इसके साथ हमने यहाँ पे 2.5 एम एम में क्रॉसिया हुक ली हुई है। तो हम इसे अपना वर्क स्टार्ट करने वाले हैं। बहुत ही खूबसूरत सी ड्रेस हम बनाने वाले हैं और एकदम सिंपल और आसान तरीके से। ये देखिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये इस तरह से नॉट बनाएंगे। ये देखिए ये हमने नॉट लगाई और हम क्या करेंगे, इसमें से अपने हुक को डालेंगे और हुक को डालने के बाद ये देखिए इस तरह से हमें इसमें से चेन बनानी है। हमने एक बनाई, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, इस तरह हम यहाँ टोटल चालीस चेन बनाएंगे। चलिए बना लेती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी क्या करना है। हमने यहाँ पे देखिए चालीस चेन बना ली। चालीस चेन बनाने के बाद एक चेन हम एक्स्ट्रा बनाएंगे। सभी साइज में आपको करना है, एक चेन हमने इस एक्स्ट्रा यहाँ पे बनानी है। अब देखिए एक चेन हमारे हुक में है, इसके बाद दो चेन छोड़ देंगे और तीसरी चेन में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। तीसरी चेन में हमने इस तरह से डाला, फंदे को निकाला। देखिए यहाँ तीन फंदे हैं तो तीन से हमने दो और दो से एक कर दिया। यहाँ पे हमने एक डबल क्रोशिया बनाई और स्टार्टिंग में हमने तीन चेन स्किप कर दी थी, तो इसे भी हम एक डबल क्रोशिया ही बनाते हैं। इस तरह से हमने यहाँ पे टोटल दो डबल क्रोशिया बना ली है। अब देखिए फिर से नेक्स्ट चेन में एक बार बनाएंगे, ये इस तरह से। ऐसे ही हम यहाँ सभी चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे और बना के अपनी ये पूरी रो कंप्लीट करेंगे। चलिए मैं यहाँ सभी चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया बना लेती हूँ इस तरह से, फिर आगे दिखाऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे ये अपनी एक रो बना के कंप्लीट कर दी है। अब मैं आपको यहाँ पे सभी साइज के लिए बता देती हूँ कि कितनी चेन बनानी है आपको। तो यहाँ पे आप देखें ये हमने छः नंबर के कान्हा जी के लिए चालीस चेन बनाई है। जीरो साइज में आपको चौदह चेन बनानी है, एक नंबर में अट्ठारह, दो नंबर में बाईस, तीन नंबर में पच्चीस, चार नंबर में तीस, पाँच नंबर में पैंतीस, छः नंबर में चालीस, सात नंबर में पैंतालीस, आठ नंबर में पचास, नौ नंबर में पचपन और दस नंबर में हमने साठ चेन बनानी है। हमने इस तरह से चेन बना ली है। अब देखिए यहाँ पे हमें अपने वर्क को टर्न करना है, तो इस तरह से यहाँ पे ऐसे आएंगे और यहाँ से हमें देखिए एक और दो, दो हमने चेन बना ली और यहाँ पे हमने ये देखिए इस तरह से डाल दिया, सेम चेन में डबल क्रोशिया बना ली, फिर हमने अगली चेन में डबल क्रोशिया बना ली, फिर हमने नेक्स्ट चेन में डबल क्रोशिया बना ली। इस तरह से हम यहाँ सभी चेन में फिर से एक एक बार डबल क्रोशिया बना के अपनी सेकेंड रो भी कंप्लीट करेंगे। चलिए करती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी क्या करना। ये देखिए मैंने अपनी यहाँ पे सेकेंड रो भी बना ली। अब फिर हम अपने वर्क को टर्न करेंगे और जिस तरह से हमने यहाँ पे सेकेंड रो बनाई है सेम उसी तरह से हम अपनी अगली सारी रो बनाएंगे। ये देखें सभी चेन में सिर्फ एक एक बार हमें इस तरह से डबल क्रोशिया बनाना है। एकदम सिंपल और आसान सा तरीका है, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है आपको। ये देखें इस तरह से बनाएंगे। तो चलिए मैं यहाँ पे फिर से बनाती हूँ और जब यहाँ पे मैं कंप्लीट कर लूँगी तो मैं आपको सभी साइज में बता दूँगी कि कितनी कितनी रो आपको बुननी है। ये देखिए हमने यहाँ पे ये बना लिया है। यहाँ पे हमने ये एक दो तीन चार पाँच छः टोटल छः रो बनाई है। छः नंबर के कान्हा जी के लिए हमने यहाँ पे टोटल छः रो बनाई है। सभी साइज में आप मेजरमेंट देख लें। जीरो और एक नंबर में आपको दो दो रो बनानी है, दो और तीन नंबर में आपको तीन तीन रो बनानी है, चार नंबर में चार रो, पाँच नंबर में पाँच रो, छः नंबर में छः रो, सात नंबर में सात रो, आठ नंबर में आठ रो, नौ नंबर में नौ रो और दस नंबर के कान्हा जी के लिए आपको दस रो बनानी है। अब यहाँ पे हम अपना दूसरा कलर लगाएंगे। मैंने यहाँ पे येलो कलर में ऊन लिया हुआ है। ये देखें इसे हम लगाने वाले हैं। यहाँ से इस तरह से हम लगाएंगे। यहाँ से हमने इसे ऐसे खींच के टाइट किया और यहाँ से हम इसे ऐसे लगा देंगे। इसे हमने सिंगल क्रोशिया बनानी है। ऐसे ही आपको सभी साइज में करना है। सिंगल क्रोशिया आपको एक बार ज़रूर बनानी है। ये देखें यहाँ से हमने डाला, फंदे को निकाला और ये हमने इसे बुन दिया। फिर नेक्स्ट चेन में हमने डाला, फंदे को निकाला और ये हमने बुन दिया। फिर अगली चेन में हमने डाला, फंदे को निकाला और ये हमने बुन दिया। ऐसे करके हम एक एक बार पूरा यहाँ से लेके और यहाँ तक बनाएंगे। चलिए बना लेती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी। ये देखिए हमने यहाँ पे बना दिया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से नॉट लगाए कट कर देंगे। नॉट लगाने के लिए एक चेन बनाए आप और फिर इसे यहाँ से ऐसे कट कर दें। ये आपकी नॉट लग गई। बस ये हमारा कंप्लीट हो गया। हमें एक ऐसे सीधा सा ही बनाना था। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसे स्टिच करके फिर हम अपना बॉर्डर बनाएंगे। ये देखिए ये हमारा कंप्लीट हो गया है। आपको भी ऐसे ही एक स्ट्रिप बना लेनी है सिंपल सी और इसे हम स्टिच कर देंगे। किस तरह से स्टिच करेंगे, ये देखिए यहाँ से ऐसे करना है और ये हिस्सा यहाँ से इस तरह से आएगा। ऐसे करके हमें इसकी सिलाई लगानी है। तो चलिए यहाँ पे मैं इसे स्टिच कर देती हूँ। एकदम सिंपल, ये देखें एकदम सीधा यहाँ से यहाँ तक और ये सीधा यहाँ से यहाँ तक सिल देना है। मैंने यहाँ पे ये स्काई ब्लू कलर में ऊन डाल दिया है। ये देखिए ये नहीं है कि यहाँ कहीं कुछ मोड़ेंगे, कुछ नहीं मोड़ना है, बस इसके वी शेप में हमने सिलाई लगा देनी है। ये देखिए ये इस तरह से यहाँ पे हम इसे स्टिच कर देंगे। जब हम अपनी सिलाई की स्टार्टिंग करते हैं तो थोड़ा सा एक दो बार अच्छे से सिल लें, फिर हम थोड़ी थोड़ी दूर दूर पे भी इसे स्टिच कर सकते हैं। ये देखिए एकदम सिंपल और आसान तरीके से आप किसी भी साइज के लिए बनाएं, एकदम यूनिक सा पैटर्न आपका रेडी होगा। इस पोंचो के नीचे आप पहनाने के लिए पैंट भी बना सकते हैं। ये देखें।
ये देखिए यहाँ पर हमारा ये बन के कंप्लीट हो गया। यहाँ से हमें इसे पहनाना है और ये जो आप देख रहे हैं ये इसकी कॉलर आ जाएगी, ये इस तरह से पलट जाएगा यहाँ पे। ये देखिए बहुत ही खूबसूरत सी पोंचो है गाइस, एकदम न्यू पैटर्न मैंने आपको बना के बताया है। यहाँ से ये इस तरह से पलट के आ जाएगा। ये देखिए ये कॉलर आ गई और पीछे से ये सीधा आएगा, पीछे से ऐसे मुड़ के नहीं आएगा, पीछे से सिंपल सीधा सा आएगा। चलिए अब हम यहाँ पे ब्लैक ब्लैक कलर में भूल गए, येलो कलर से आउटलाइन कर लेते हैं। और बहुत सिंपल और सुपर सी हमने पोशाक बनाई है गोपाल जी के लिए। येलो कलर का ऊन मैंने ले लिया है, तो हम यहाँ पे आउटलाइन करेंगे। आप चाहें तो कहीं से भी स्टार्ट कर सकते हैं, हम पीछे से स्टार्ट कर लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे इस तरह से अपना येलो कलर का ऊन हमने लगाना है। ये यहाँ से इस तरह से हमने इसे लगाया और लगाने के बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये देखिए यहाँ पे हमने एक दो तीन चार, हमने यहाँ पे चार चेन बनाई। चार चेन बनाने के बाद ये इस तरह से करेंगे और सेम चेन में डाल के हम तीन बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये देखिए ये एक बार हुआ और यही सेम चेन में हमने दो बार किया और यही सेम चेन में हमने तीन बार किया। ये देखिए तीन बार हमने बना लिया। अब यहाँ पे हम ये पहली और दूसरी दो चेन स्किप करेंगे और तीसरी चेन में डाल के इसे स्लिप स्टिच से जोड़ लेंगे। ये हमने जोड़ दिया। फिर यहाँ पे हमें एक दो तीन चार, चार चेन बनाई और यहाँ से इस तरह से करेंगे। ये हमने निकाला, तीन फंदे हैं, तीन से दो और दो से एक कर दिया। डबल क्रोशिया हम बना रहे हैं, इसमें हमें तीन बार फिर से डबल क्रोशिया बनानी है, दो बार हमने बना दिया और ये हमारा तीन हो गया। ये देखें अब फिर हम यहाँ पे देखिए ये एक और दो, दो चेन स्किप करने के बाद तीसरी चेन में इसे स्लिप स्टिच से जोड़ देंगे। इस तरह से हमें अपने पूरे पे बॉर्डर बना लेना है। ये आगे से यहाँ से ये पूरा आते हुए यहाँ तक आएगा। चलिए बना लेती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमारी बॉर्डर कंप्लीट हो गई। बॉर्डर बनाने के बाद हमने यहाँ पे दो येलो कलर की बटन लगा ली है। बैक साइड से कुछ इस तरह का लुक आएगा। वैसे भी हमारे कान्हा जी बैठे होते हैं तो इस तरह की पोंचो बहुत ही अच्छी होती है। आगे से हमारा डिजाइन आएगा और बैक साइड से इस तरह का लुक आएगा। तो हमारी पोंचो रेडी है। चलिए मैं आपको कैप बनाना बताती हूँ। ये देखें यहाँ पे हम लेंगे इसे और इस तरह से एक लूप बना लेंगे। ये हमने लूप बनाई। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे इसे टाइट करेंगे। इतना टाइट कि देखिए आपकी हुक कैसे आसानी से इसमें सरकती रहे। और इसमें हमने चेन बनानी, एक दो तीन चार, हमने चार चेन बनाई। यहाँ पे डालेंगे हुक को और इसे हम ऐसे करके स्लिप स्टिच से जोड़ देंगे। ये देखिए एक छोटा सा हमें सर्कल मिल गया है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें चेन बनानी है। ये देखिए ये एक और दो, दो हमने चेन बनाई, इस तरह से करेंगे। यहाँ सेम चेन में डालेंगे, ये जो हमारा छोटा सा सर्कल है उसमें हम डबल क्रोशिया बना लेंगे। ये हमारी दो डबल क्रोशिया हो गई। ये जो चेन है इसे भी हम एक डबल क्रोशिया मानते हैं और इस तरह से हमें यहाँ पे डालना है और फिर से हम यहाँ पे डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये हमारी तीन हो गई। इसके अंदर हमें टोटल सोलह डबल क्रोशिया बनानी है। चलिए बना लेती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे बना लिया है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसे स्लिप स्टिच की हेल्प से ये जोड़ देंगे। ये हमारा जुड़ गया। ये देखिए एक सर्कल हो गया है। अब क्या करेंगे, एक और दो, दो चेन हमने बनाई। यहाँ देखिए फर्स्ट चेन में हमने एक बार डबल क्रोशिया बनाई, फिर अगली चेन में हम एक बार बनाएंगे, फिर अगली चेन में हमने एक बार बनाया और चौथी चेन में हम दो बार बनाएंगे। हमने तीन चेन में एक एक बार बना दिया है और ये चौथी चेन में हम दो बार बनाएंगे। इस तरह से हम अपना ये पूरा रो कंप्लीट करेंगे। तीन चेन में एक बार, चौथी चेन में दो बार और फिर इसे स्लिप स्टिच से जोड़ेंगे। चलिए करती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे तीन रो बना ली। अब चौथी रो में हमने क्या करना है, सिंपल सा सभी चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया बना लेना है। कहीं हमारा डबल नहीं रहेगा, सभी चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया रहेगा। ये देखिए ये इस तरह से सब चेन में हम एक एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर इसे स्लिप स्टिच से जोड़ेंगे। चलिए इतना करती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी क्या करना है। अब देखिए हमने यहाँ पे स्काई ब्लू कलर को नॉट लगा के कट कर दिया है और यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, येलो कलर से बनाएंगे। यहाँ पे हमें बॉर्डर बनाना है येलो कलर से। तो जैसे हमारी ड्रेस में बॉर्डर है वैसे ही हम यहाँ पे भी बनाएंगे। देखेंगे एक दो तीन, वहाँ पे हमने चार चेन बनाई थी, यहाँ पे हम तीन चेन बनाएंगे और इस तरह से करेंगे। सेम चेन में डाला, तीन फंदे हैं, तीनों को एक साथ हमने बुन देना है। ये हम हाफ डबल क्रोशिया बना रहे हैं। फिर देखिए इस तरह से करेंगे, तीन फंदे हैं, तीनों को हमने एक साथ बुन दिया, दो बार किया हमने और फिर एक और बार कर लेंगे। ये देखें अब इसके बाद देखिए एक दो, दो चेन का गैप देने के बाद तीसरी चेन में हमने इस तरह से किया। सब कुछ हमारा सेम रहेगा, एक दो तीन, बस यहाँ पे चेन हमारी कम होगी और डबल क्रोशिया की जगह हम हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये देखें ये इस तरह से सेम हमारा पैटर्न आएगा और बहुत ही खूबसूरत लगेगा देख के। ये देखिए एक दो, दो चैन का गैप देने के बाद तीसरी चेन में हमने स्लिप स्टिच से जोड़ दिया, फिर एक दो तीन, फिर यहाँ पे हमें सेम चीज़ करनी है। ये एक दो तीन, और फिर देखिए एक दो, दो चैन का गैप देंगे और यहाँ तीसरी चेन में हम फिर से वही सेम चीज़ करेंगे। एक दो चैन का गैप देने के बाद तीसरी चेन में हमने स्लिप स्टिच से जोड़ दिया। ऐसे करके हम अपने पूरे राउंड पे बना लेंगे। चलिए बना लेती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमारी कैप भी कंप्लीट हो गई, हमने इस पर भी एक येलो कलर की मोती लगा दी, हमारी पोंचो भी कंप्लीट है। अब ये देखिए यहाँ पे काफ़ी सारे साइज के कान्हा जी लोग बैठे हुए हैं, तो आपको मेजरमेंट में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आप किसी भी साइज के लिए बनाएं। ये देखिए यहाँ पे हम इसे इस तरह से इन्हें पहनाएंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। ये पूरा यहाँ से खुला हुआ है, ये देखिए यहाँ से पूरा खुला हुआ है, तो आसानी से ये इन्हें आ जाएगी पोंचो। ये देखें ये फ्रंट से यहाँ से ये हमारी पूरी कॉलर अच्छे से समझ में आएगी। ये देखिए इस तरह से इसे हम ऐसे कर देंगे और ये साथ में आ जाएगी मैचिंग की कैप।
तो ये थी हमारी आज की वीडियो। आई होप वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।